आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी ताज़े मटर की गुब्बारे जैसी फुली फुली Khasta Kachori. अभी सर्दी के सीज़न में हम ताज़े मटर से बहुत सारी रेसिपी बनाते हैं, तो आज हम खास ट्रिक के साथ Kachori फोल्ड करेंगे जिससे सारी Kachori गुब्बारे जैसी फूलेगी। साथ में परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आटा लगाएंगे और स्टफिंग तो इतना टेस्टी लगता है कि आप हर बार इसी तरह का स्टफिंग बनाओगे। और आटा और स्टफिंग एकदम परफेक्ट होगा तो Kachori लंबे समय तक एकदम क्रिस्पी रहेगी।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सबसे पहले Kachori का खस्ता लेयर बनाने के लिए आटा लगाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ दो कप मैदा लिया है। आप चाहो तो एक कप गेहूं का आटा और एक कप मैदा भी ले सकते हो। अब इसमें आधी टीस्पून नमक डाल देंगे और इस तरह बीच में थोड़ा गैप कर लेंगे। अब इसमें डेढ़ टेबलस्पून घी और डेढ़ टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मोयन में हम घी और ऑयल दोनों का यूज़ करेंगे जिससे ये Kachori एकदम खस्ता बनेगी। तो देखिए इस तरह हमें अच्छे से मसल मसल कर मोयन को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह मुट्ठी भर मोयन लगाना है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मीडियम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा कड़क आटा नहीं लगाना है, न नरम लगाना है। तो देखिए इस तरह मीडियम सॉफ्ट आटा लगाना है। अब थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और आटे को चिकना कर देंगे और आटे को अभी हम तीन से चार मिनट के लिए इस तरह अच्छे से मसल देंगे, जिससे ये Kachori फोल्ड करने के बाद जब फ्राई करेंगे तब बिल्कुल फटेगी नहीं। तो हमें आटे को अच्छे से मसल देना है। तो देखिए इस तरह हमने मीडियम सॉफ्ट आटा लगाया है। अब आटे को तीन से चार मिनट अच्छे से मसलने के बाद देखिए आटा इस तरह अच्छे से स्मूथ हो जाएगा। और देखिए इस तरह हमने मीडियम सॉफ्ट आटा लगाया है। और इतना आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ थ्री फोर्थ कप पानी का यूज़ किया है। अब आटे को हम ढककर आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे ये आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। तब तक हम Kachori के लिए ड्राई मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर और एक टीस्पून सौंफ पाउडर लिया है। आप चाहो तो दो टीस्पून धनिया, एक टीस्पून जीरा और एक टीस्पून सौंफ को खलबटे में दरदरा कूट के भी ले सकते हो। अब इसमें एक टीस्पून कसूरी मेथी, आधी टीस्पून नमक, आधी टीस्पून काला नमक, आधी टीस्पून सौंफ पाउडर, आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। और सारे मसाले को हम चम्मच से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह का ड्राई मसाला Kachori में ऐड करेंगे तो Kachori बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ये मसाला बिल्कुल स्किप मत करना। तो देखिए सब मिक्स कर लिया है। अब स्टफिंग बनाने के लिए हम पहले पैन में एक टीस्पून ऑयल डाल देंगे और दो कप ताज़े मटर को हम पैन में डाल देंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए मटर को थोड़ा रोस्ट कर लेंगे, जिससे ये मटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे और जो भी मटर में एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सारा निकल जाएगा, जिससे हमारा स्टफिंग ड्राई बनेगा। और कच्चे मटर डायरेक्ट ऐड करेंगे तो फिर स्टफिंग गीला हो जाएगा, तो हमें इस तरह मटर को थोड़ा रोस्ट करके ही ऐड करना है। तो देखिए मटर रोस्ट हो चुके हैं, तो अब गैस बंद कर देंगे और हम छोटे मिक्सर बाउल में दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड करेंगे और मटर हल्का ठंडा हो जाने के बाद मटर को हम दो बैच में ग्राइंड करेंगे। तो मटर ग्राइंड करने वक्त हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। और देखिए इस तरह मटर थोड़ा दरदरा ग्राइंड होगा, क्योंकि हमने मटर को पहले रोस्ट कर लिया था तो जो भी मॉइस्चर है वो निकल गया है, तो इस तरह ड्राई पीसा जाएगा। तो देखिए यहाँ मैंने दोनों बैच को ग्राइंड कर लिया है और कहीं साबुत दाने रह गए हैं तो इसे आप मैश करके फिर ऐड कर देंगे। अब इसी छोटे मिक्सचर बाउल में हम आधा कप हरा धनिया को रफली कट करके ऐड करेंगे और इसे भी हम दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। अब स्टफिंग बनाने के लिए पैन में डेढ़ टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और ऑयल हल्का गर्म होने के बाद इसमें आधी टीस्पून हींग डाल देंगे और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और दोनों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून बेसन ऐड करेंगे और बेसन को भी हम स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए हल्का रोस्ट कर लेंगे। तो स्टफिंग में इस तरह थोड़ा सा बेसन ऐड करने से स्टफिंग हमारा ड्राई बनेगा और कचौड़ी लंबे समय तक फुली फुली रहेगी और एकदम क्रिस्पी रहेगी। तो बेसन फिफ्टी परसेंट जितना रोस्ट हो जाएगा तब हम जो ड्राई मसाला बना के रखे थे वो ऐड कर देंगे और मसालों को भी हम स्लो फ्लेम पर हल्का रोस्ट करेंगे। मसाला हल्का रोस्ट हो जाने के बाद हम जो मटर ग्राइंड करके रखे थे वो ऐड कर देंगे। तो गैस की फ्लेम स्लो रखनी है जिससे मसाले बिल्कुल जलेंगे नहीं। अब मसाले और मटर को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मटर को हमने थोड़ा रोस्ट करके ऐड किया था जिससे ये स्टफिंग थोड़ा ड्राई बनेगा। तो हमें चम्मच से थोड़ा प्रेस करते हुए सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब स्टफिंग को हमने तीन से चार मिनट सौते करने के बाद इसमें जो हमने हरा धनिया ग्राइंड करके रखा था वो ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून चीनी और दो टीस्पून आमचूर पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हम सारे मसाले को इस तरह हल्का प्रेस करते हुए मिक्स करेंगे जिससे मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा और आप देख सकते हो कि स्टफिंग थोड़ा इसी तरह ड्राई बनेगा। तो देखिए हमारा कचौड़ी बनाने के लिए स्टफिंग बनकर तैयार है। तो अब इसे हम हल्का ठंडा होने देंगे, तब तक हम ग्रीन चटनी बनाएंगे। तो छोटे मिक्सचर बाउल में एक स्पाइसी हरी मिर्ची और एक कम स्पाइसी वाली हरी मिर्ची ऐड करेंगे। पाँच से सात करी पत्ते ऐड करेंगे और दस से पंद्रह पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे। एक कप हरा धनिया डंठल के साथ ऐड करेंगे। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून काला नमक, वन फोर्थ टीस्पून चीनी, वन फोर्थ टीस्पून जीरा, और वन फोर्थ टीस्पून हींग ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून नींबू का रस ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून पानी भी ऐड करके इसे हम फाइन ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार है। इसे हम एक बाउल में निकाल देंगे और एक टेबलस्पून पानी ऐड करके एक बार चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कचौड़ी के साथ सर्व करने के लिए चटनी बनकर तैयार है। अब देखिए यहाँ स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है, तो इसमें से हम इस तरह छोटे-छोटे बॉल्स बना देंगे। तो आज हम जो Khasta Kachori बनाने वाले हैं उसके लिए हमें स्टफिंग बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। इस तरह हम छोटे-छोटे बॉल्स बना के फिल करेंगे जिससे यह कचौड़ी अच्छे से फूल सके। तो इतने स्टफिंग में से हम 25 से 30 बॉल बनाएंगे। अब देखिए यहाँ आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है, तो एक बार अच्छे से मसल देंगे। तो इस तरह आटा रेस्ट के लिए रखने से कचौड़ी अच्छे से फूलेगी और बिल्कुल फटेगी भी नहीं। अब इसमें से हम मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाएंगे। तो इतने आटे में से हम 15 से 16 बॉल्स बना सकते हैं। तो देखिए इस तरह जो स्टफिंग का बॉल बनाया था उससे हमें आटे की लोई थोड़ी बड़ी बनानी है। अब हम लोई को इस तरह हाथ से ही स्प्रेड कर देंगे। तो लोई को हम बीच में से बहुत ज़्यादा स्प्रेड नहीं करेंगे, किनारों से हम स्प्रेड करेंगे। अब बीच में हम थोड़ा इस तरह पानी स्प्रेड करके फिर स्टफिंग का बॉल रख देंगे और आटे से अच्छे से कवर कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा आटा होगा उसे हम निकाल देंगे। तो इस तरह पानी हल्का स्प्रेड करने के बाद फिर कचौड़ी बनाएंगे तो कचौड़ी अच्छे से फूल जाएगी। अब स्टफिंग को हम इस तरह स्प्रेड कर देंगे। तो इस तरह हाथ से हमें थोड़ा स्प्रेड कर देना है, तो स्टफिंग पूरी कचौड़ी में अच्छे से फैल जाएगा। अब हम बेलन से थोड़ा-थोड़ा बेल देंगे। तो बीच में हमने बहुत ज़्यादा स्प्रेड नहीं किया था जिससे ये बेलने के बाद भी बिल्कुल फटेगी नहीं। तो देखिए एक कचौड़ी फोल्ड करके तैयार है। अब हम दूसरी कचौड़ी भी फोल्ड करेंगे। तो आटा थोड़ा स्प्रेड करने के बाद बीच में हल्का पानी वाला हाथ स्प्रेड कर देना है और फिर स्टफिंग रख के हम इसी तरह सेम स्टफिंग को स्प्रेड कर देंगे। तो पहले हमें स्टफिंग को लोई में अच्छे से स्प्रेड कर लेना है, फिर हम बेलन से बेलेंगे तो स्टफिंग भी अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। और इसी तरह हम सारी कचौड़ी बेल कर तैयार करेंगे। आप चाहो तो बिना बेलन भी हाथ से भी स्प्रेड कर सकते हो, पर बेलने से आसानी से बेला जाएगा और बिल्कुल फटेगी भी नहीं और अच्छे से फूलेगी भी। तो देखिए यहाँ मैंने तीन कचौड़ी आपको फोल्ड करके बताई थी, तो इसी तरह हम सारी कचौड़ी फोल्ड कर लेंगे। अब कचौड़ी फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल गरम करने रख दिया था। ऑयल मीडियम गरम होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी हम स्लो रखेंगे। अब एक एक कचौड़ी ऑयल में डाल देंगे और तुरंत पलटी नहीं करना है। कचौड़ी इस तरह ऑयल के सरफेस पे आ जाने के बाद हम इस तरह ऊपर हल्का हल्का ऑयल डालेंगे जिससे ये कचौड़ी अच्छे से फूल जाएगी। अब कचौड़ी फूल जाने के बाद साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड भी हम स्लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो पलट पलट कर हमें एक बैच फ्राई करने के लिए पाँच से सात मिनट लगेगी। और कचौड़ी को अच्छे से फ्राई की होगी तो कचौड़ी हम दो से तीन दिन तक खा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगी।
और बिल्कुल सौगी भी नहीं होगी। तो इस तरह पलट पलट कर हमें एकदम क्रिस्प होने तक फ्राई करना है और इस तरह गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसे ऑयल से बाहर निकाल देंगे। अब दूसरा बैच फ्राई करने से पहले ऑयल का टेम्परेचर कम कर देना है या फिर आप चाहो तो बीच में गैस बंद कर दीजिए। एक से डेढ़ मिनट के बाद वापस गैस ऑन करके फिर इस तरह एक एक कचौड़ी ऑयल में डाल देंगे।
अगर ऑयल का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो जब कचौड़ी ऑयल में डालेंगे तब कचौड़ी के ऊपर बबल्स आ जाएंगे और अच्छे से फ्राई नहीं होगी।
तो हमें फ्राई करने वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है और गैस की फ्लेम भी हमें स्लो रखनी है, तब भी ये कचौड़ी अच्छे से फूलेगी भी और क्रिस्पी बनेगी और लंबे समय तक क्रिस्पी रहेगी। और ये कचौड़ी का बैच फ्राई होता है तब तक हम दूसरी कचौड़ी फोल्ड कर लेंगे। ऑयल ज़्यादा गर्म होगा और कचौड़ी ऑयल में डाल देंगे तो फिर कचौड़ी के ऊपर बबल्स आ जाएंगे और अच्छे से फ्राई नहीं होगी। तो कचौड़ी अच्छे से फ्राई करना भी बहुत ज़रूरी है। तो देखिए दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है, इसे हम प्लेट में निकाल देंगे।
तो
तो कचौड़ी फ्राई करना और फोल्ड करना दोनों काम साथ में कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्राई करने में थोड़ा टाइम लगता है, तब तक दूसरी फोल्ड हो जाती है। तो देखिए यहाँ मैंने कचौड़ी फ्राई कर ली है और इतना स्टफिंग बच गया है। तो इसे आप दो से तीन दिन फ्रिज में रखकर जब चाहे तब फोल्ड करके यूज़ कर सकते हो या फिर इसके पराठे भी बना सकते हो। और कचौड़ी तोड़ने से ही पता चल जाता है कि कचौड़ी कितना खस्ता बनी है। तो इसे हम अब सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। तो कचौड़ी को हम इस तरह बीच में थोड़ा सा तोड़ लेंगे और फिर कचौड़ी के अंदर थोड़ी सी ग्रीन चटनी और मीठी चटनी डाल देंगे और थोड़ा सा सेव डालकर फिर सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार एकदम फुली फुली मटर की Khasta Kachori बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी मटर की Khasta Kachori एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.